दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel modest maths में। दोस्तों मैं हूं विनीत पोद्दार और आज मैं आप लोगों को करा रहा हूं क्लास फ्रॉम होम का पार्ट नंबर 79, जिसमें हम लोग देख रहे हैं Ratio and Proportion के पार्ट नंबर थर्ड को। इसमें है आज प्रतिशत वाले प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज के इस वीडियो को। देखिए पहला क्वेश्चन हम लोग के पास है, ए का चालीस परसेंट बराबर बी का पाँच बटा चार हो तो ए अनुपात बी बराबर क्या होगा। ठीक है, क्वेश्चन आ चुका था कि ऐसा है, ए का मतलब होता है इंटू चालीस बट्टा में सौ बराबर बी का मतलब इंटू पाँच बटा चार। कटता है तो बीस से कटता है दो बार में, बीस से काटते हैं पाँच बार में। ठीक है, बराबर होने पे क्रॉस में इंटू होता है तो देखिए ये दो और ये चार इंटू होगा, ये पाँच और ये पाँच इंटू हो जाएगा, तो दो और चार इंटू के बन जाएगा आठ ए बराबर पाँच और पाँच हो जाएगा पच्चीस बी। हम लोग को चाहिए ए अनुपात बी का वैल्यू ना, तो जब ए चाहिए तो हम लोग बी को लिखेंगे और जब बी चाहिए होगा तो ए को लिखेंगे। तो हम लोग को ए चाहिए तो कितना लिखेंगे पच्चीस, और बी चाहिए तो लिखेंगे आठ। तो ये पच्चीस अनुपात आठ इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन समझ रहे हैं फ्रेंड्स? देखिए ये प्रैक्टिस क्वेश्चन है आपके लिए, प्रैक्टिस करें और आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट दें। यदि ए बी से पचास प्रतिशत अधिक हो तथा बी सी से तीस प्रतिशत कम हो तो ए अनुपात बी बराबर क्या होगा। देखिए तीन नंबर है यहाँ पे, हम लोग तीन अल्फ़ाबेट है, ए है, बी है और सी है। ठीक है, ए है, बी है और सी है। ए बोलता है बी से पचास प्रतिशत अधिक है, बी कितना है ये तो पता ही नहीं हमको। फिर बोलता है बी सी से तीस प्रतिशत कम है, अब सी कितना है ये भी तो नहीं पता है। हाँ, लेकिन सी के बाद कोई है ही भी नहीं और बात है सब प्रतिशत में। तो जब ऐसा रहेगा तो लास्ट नंबर जिससे कंपेयर करना है उसको सौ मान लीजिए। क्या बोला था, बी जो है वो सी से तीस प्रतिशत कम होगा, तो तीस प्रतिशत कम मतलब सत्तर हो जाएगा ये। और ए जो है वो बी से पचास प्रतिशत अधिक होगा, मतलब कि ए देखिए कितना होगा, ये रफ है, ठीक है, सत्तर तो रहेगा ही रहेगा, प्लस सत्तर का पचास बटा सौ, पचास से कटता है दो, दो से कटता है ये पैंतीस, जोड़ देंगे तो दोस्तों होता है एक सौ पाँच, एक्स लगा हुआ एक्स लगा देंगे तो एक सौ पाँच एक्स। पूछा है ए अनुपात बी, ए अनुपात बी कितना कितना है देखिए तो एक सौ पाँच एक्स और सत्तर एक्स, पैंतीस से कटता है तीन, पैंतीस से कटता है दो, तीन अनुपात दो। देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आया होगा दोस्तों।
चलिए ये अब आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन है। प्रैक्टिस क्वेश्चन को देखिए दोस्तों, छोड़िए नहीं, ज़रूर बनाइए और जो भी आंसर आता है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। बनाते जाइए और साथ ही साथ कमेंट करते जाइए। ये देखिए अगला क्वेश्चन आया हम लोग के पास, ए बराबर बी का साठ परसेंट तथा बी बराबर सी का चालीस परसेंट हो तो ए अनुपात सी बराबर क्या होगा। ए बराबर बी गुना साठ बट्टा सौ, बीस से कटता है तीन, बीस से कटता है पाँच, क्रॉस इंटू हो जाएगा ये, तो हो जाएगा देखिए फाइव ए बराबर थ्री बी। अनुपात लिखना है तो कैसे लिखेंगे, बस अभी पहले किए थे जैसे हम लोग, ए के लिए लिखेंगे बी को और बी के लिए लिखेंगे ए को, तीन अनुपात पाँच ये ए बी का आया, ठीक है। अब बी सी का क्या दिया हुआ कंडीशन, बी बराबर सी का चालीस परसेंट, बीस से दो, बीस से पाँच, ये लिखाएगा फाइव बी बराबर टू सी। अब अगर बी अनुपात सी लिखना है तो क्या लिखेंगे हम लोग, तो बी के लिए लिखेंगे सी को और सी के लिए लिखेंगे बी को पाँच। कॉमन क्या है देखिए, तो बी है, यहाँ पे देखिए बी का पाँच है और यहाँ दो है, अलग अलग हो जा रहा है ना। तो दोस्तों जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में देख चुका है, बराबर करने के लिए इसको कैसे करते हैं, उम्मीद करता हूँ आप सभी को याद होगा। ये देखिए तीन पाँच यहाँ लिखेंगे और जस्ट नीचे में दो और पाँच जो इसका है। अब फील करते हैं हम लोग, यहाँ पे आ जाएगा पाँच और ये दो आ जाएगा यहाँ। देखिए तीन को दो से इंटू करेंगे तो हो जाएगा छः, पाँच को दो से करेंगे दस, पाँच को पाँच से करेंगे तो पच्चीस। पूछा क्या हम लोगों से, ए और सी का। ए देखिए कितना आया छः और सी आया पच्चीस। छः पच्चीस देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। ये प्रैक्टिस क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों के लिए। दोस्तों वीडियो को पूरे अंत तक देखिए, अगर पसंद आए आपको पूरा अच्छा लगे तभी आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए, ठीक है। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और हाँ, लास्ट में अगर वीडियो आपको अच्छा लग जाए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा इसी प्रकार के नए नए वीडियो पाने के लिए। अभी नहीं, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए पहले। यदि ए बराबर चालीस परसेंट है, सॉरी ए का चालीस परसेंट बराबर बी का, चलिए लिखते जाते हैं हम लोग क्या क्या दिया है। ए का चालीस परसेंट मतलब चालीस बटा सौ बराबर बी का देखिए जीरो पॉइंट फाइव जीरो, पॉइंट हटा लेते हैं इसका और बट्टे में क्या देते हैं सौ बराबर सी का एक बटा चार, ऐसा है।
देखिए कोशिश करते हैं कि बेस को एक जैसा करने का, तो सौ सौ तो है, इसको भी सौ बना देते हैं हम लोग। तो पच्चीस से यहाँ इंटू करते हैं, पच्चीस से यहाँ भी करना होगा, है ना। ये सौ सौ और सौ कट गया, पाँच से कटेगा आठ, पाँच से कटेगा दस, पाँच से कटेगा पाँच। क्या आया हम लोग के पास? आठ ए बराबर दस बी बराबर पाँच सी। पूछा क्या है? ए अनुपात बी अनुपात सी। वही नियम है, याद है? ए निकालना है तो बी और सी को इंटू करेंगे, दस और पाँच हो जाएगा, देखिए पचास। बी निकालना है तो ए और सी को करेंगे, आठ को पाँच से करेंगे तो हो जाएगा चालीस, और सी निकालना है तो ए और बी को करेंगे, हो जाएगा अस्सी। जीरो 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 कटता है तो Ratio क्या बनेगा? पाँच अनुपात चार अनुपात आठ। देखिए किस ऑप्शन में है, पाँच चार आठ, ऑप्शन नंबर डी। ये सही आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। कहीं भी कोई दिक्कत है तो उसके लिए भी आप कमेंट कीजिए फ्रेंड्स। ये आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव आ गया हम लोगों के पास। ए का चालीस परसेंट बराबर बी का पचास परसेंट बराबर पूछा है तो ए अनुपात बी बराबर क्या होगा। चलिए ये तो आसान क्वेश्चन था, बना हुआ है अभी तो आप लोगों ने बनाया देखा है स्टेप से। तो क्या मिला हम लोग के पास, फोर ए बराबर फाइव बी। सभी कोई कर सकते थे आप लोग ये। बी का निकालना है तो किसका लिखेंगे हम लोग, सॉरी ए का निकालना है तो बी का लिखेंगे पाँच, और ए के लिए लिखेंगे बी को, बी के लिए सॉरी ए को चार, पाँच चार। देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। ये आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन है लास्ट। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा, अगर पसंद आया तो आप लाइक शेयर कमेंट करें। और हाँ, वीडियो अगर आपको समझ में आ गया, लगता है आपका काम का है, और इसी प्रकार के नए नए वीडियो आप पाना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए फ्रेंड्स।